Assalamu alaikum friends, कैसे हैँ आप लो? वल्कम टू मैर चानल यूबी जैदी आज की विडियो है हेर स्ट्रेटनिंग के बारे में मैं 7-8 य्र से हेर स्ट्रेटनिंग कर रही हूँ हेर आयरन यूज कर रही हूँ और मेरे कुछ फेवरिट हेर स्ट्रेटनर्स हैं और फ्रेंस के साथ भी ज़रूर शेयर करें जो सबसे पहले हियर स्ट्रेटनर है वो है मेरे पास कुछोर पैरिस का ये मेड इन फ्रांस हियर स्ट्रेटनर है और पिंक कलर का है तो इतलोक्स मौर गर्ली इसके दोनों वेट्स आप देख रहे हैं और ब्लाक कलर के हैं मैं इसे यूज रहे हूं और मुझे ये जो काफी पसंदा रहे है किसकी हीटिंग पावर है और पीचिज अब तो फिफिटी डिग्री सलसीश मौर है वो है दोर्स का ये चाइनीज है इसकी भी प्लेट बहुत मज़े की है और इसके तरह की clips इसके आगे लग जाते हैं यानि कि आप इससे कर भी कर सकते हैं, straight भी कर सकते हैं It's a heavy duty hair straightener और मुझे personally बहुत पसंद है क्योंकि इससे जल्दी जल्दी से बाल straight हो जाते हैं जब hair straightening start की थी तो मैंने Remington का 2X technology का hair straightener यूज़ करना शुरू किया था जब 4X technology आई तो मैंने 4X technology वाला भी लिया और यकीन करें कि ये वैसा straightener मुझे आज तक दुबहरा नहीं मिला और ये hair काफी thick हैं इस वज़ा से मुझे थोड़ा heavy duty किसम का hair straightener चाहिए तो मैं यही recommend करूगी कि आप में से जिनके hair thick हैं या घने hair हैं उनके लिए Remington का 4X technology का hair straightener best है और एक जो मैं आपको देना चाहती हूँ hair straightening की वो ये है कि अपने बालों में कोई heat protecting serum ज़रूर यूज़ करें लॉरियल के हैं पैंटीन के हैं श्वास कॉफ के हैं बहुत अच्छे अच्छे ब्राइंस के हैं तो वह आप यूज़ कर सकते हैं आए मैं आपको बताती हूँ कि मैं किसना अपने बाल स्ट्रेट करते हूँ यूज़ वो यूज़ कि एक पर प्रफेड करद कि एक पर डाफ प्रफेड एक पर प्रफेड कि एक पर अटब है कर दो झाल शाल उपैष्ट ऑपपो टब छूड़क बड़क टूड़क गॉपक गॉपक मी और उगी और खरी उलर उनलर उनलर वे बुर वित कर पेना दो आलर आंट मी एंड पुलन जूलन मी आट कि लाग कि अगवा उली डिट थाए, और जцийं जूल है? मन्यान के अोर्ण clocking कि अगवा कि अग नुझ थाए में अपने बाल स्ट्राइट कर ली है और अलमुस्ट 20-30 मिनिट्स में मैं अपने सारे बालों को स्ट्राइट किया है स्ट्राइट करने के बाद पूरे फेस की लुक चेंज हो जाती है इस बात का ख्याल रखें कि आप अपने ये चीक्स ना जला लें स्ट्रेटनर को बहुत देर एक ही जगा ना रखें अधर बाल जल जाएंगे आपके करते हुए अपने कानों से आइरन को दूर रखें अधर ये आइरन अगर आपके कान पे लग जाए तो बस मेरी एक दफा कान जल चुका है इसलिए मैं आपको बता लिए क्यों बड़े जोर से लगता है इसलिए प्लीज टेक कियर और बच्चों से अपनी हाट आइरन को दूर रखें क्यूंकि बहुत सारे चोटे बच्चों के हैंस फिंगर्स जल जाती हैं वो अपने मदर्स को अपना घला लेते हैं इसलिए को देखते हैं भृष्म को कर सकतंथे हैं फ Niा बचेतें को में बच्ची लगता है तो ब blunt को दो, यह से लगता हैं पिंग के पालों में भी सफ्रेशन के दीज देक बाल लगता हैं opportunity्तों कि आपके ए स्प्छे लिएड लगता हो जाती हैं पर स कोईस्टर भी खतम होता है और बाल राई भी हो जाते हैं फ्रीजी भी हो जाते हैं लेकिन क्या करें बड़ा मज़ा आता है कि हम अपने बालों को स्ट्रेट करें और अच्छे लगें एनिवे घर इपको यह प्रीजी अपने पसंद आएका मेरी वीटियो को जड़ूर लाइक करें और शेयर करें अपने लेटर वाइब